तो आज हम हाज टू एर हाज टू का प्रैक्टिस करेंगे मुझे जाना है मुझे नहीं जाना है क्या मुझे जाना है मुझे कहा जाना है मुझे क्यों जाना है मुझे कब जाना है मुझे कैसे जाना है इत्य जादा तो अपको बता दो किये हैस्टू और हैटू एंग्जी है, है रहते हैं, तो उसे हम has to और have to से बनाते हैं लेकिन अगर sentence ऐसा हो कि उसे दवाई खानी पड़ती है means ना पड़ता है नी पड़ती है ने पड़ते है अगर last में हो तो उस sentence को भी हम इसी तरीके से बनाएंगे तो इसकी practice हम करेंगे विंद्याचल के साथ विंद्याचल आप आजाईए जड़ा अभिशक जाईए आप आईए तो मैं आपसे ऐसे sentence पुछूँगा ना पड़ता है नी पड़ती है ने पड़ते है अभी मैंने आपको पताया कि ना है नी है ने है वाला sentence has to have to से बनता है तो इस तरीके sentence को भी हम has to have to लगा कर ही बनाते है नेगेटिव एंट्रीकेटिव और कॉस्चिनेट में हम do does का इस्तेमाल करेंगे और do does का इस्तेमाल करने को बाद हम जिसके साथ has आता है उसके साथ हम has नहीं बलकि have का इस्तेमाल करेंगे ओके so are you ready let's start उसे दवाई खाने परती है he has to take medicine उसे दवाई नहीं खाने परती है he doesn't have to take medicine क्या उसे दवाई खाने परती है does he have to take medicine उसे दवाई क्यों खाने परती है why doesn't he have to take medicine उसे दवाई कब खाने परती है when does he have to take medicine yes very good go तो friends इसी तरीके से आप भी practice कर सकते हैं अपने घर पे यह बहुत ही easy way है और बहुत ही effective way है मैं अपने class में इसी तरह से practice करवाता हूँ सबको और काफी लोगों ने English सिखा है यह होता क्या एक चोली में देरे देरे practice के द्वारा हमारी frequency बढ़ती है हमारी frequency बढ़ती है हमारी translation जो बनाने की क्षमता है वह काफी तेज हो जाती है फिर हमें बात में धीरे धीरे इस तरह से उस अस्तर पर पहुंच आता है कि वहाँ पर फिर हमें सोचने की ज़रोत नहीं पड़ती है जैसे मुझे जाना I have to go मुझे नहीं जाना I don't have to go means यह बहुत ही अच्छा वे है आप इस तरह से practice कर सकते है घर पे तो फ्रेंट्स वीडियो को like जरूर कर दीजेगा और अभी तक आप अब हमारे चानल को subscribe नहीं किया होगा तो subscribe कर दीजेगा thanks for watching